सो हेलो एंड नमस्ते एवरीवन, मेरा नाम है RITURAJ SINGH। मैं पिछले 2020 से यार utu counselling पे वीडियोस बनाते आ रहा हूँ और आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, जिसको लेकर मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो भी utu counselling पे बनाया हुआ था। थैंक यू सो मच, आप लोगों का काफ़ी अच्छा रिस्पांस भी आया उस पर एंड आगे भी ऐसे सपोर्ट करते रहो, क्योंकि यार यूटीयू एक ऐसा counseling उत्तराखंड की जेईई मेन बीटेक counseling, जिस पे अगर मैं बात करूँ तो मैं 2020 से वीडियोज़ बनाते आ रहा हूँ, जब कोई भी यूट्यूब पे उतना ज़्यादा चैनल्स नहीं थे और आज भी नहीं है। आज भी अगर आप एक को एक दो चैनल्स मिलेंगे तो कभी ना कभी वो मेरी वीडियोज़ को देखे ज़रूर होंगे, राइट। तो सबसे पहले यहाँ पे आज मैं आपको बताने वाला हूँ उत्तराखंड की बीटेक counseling का फुल प्रोसीजर, लाइक कितने स्टेप्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं, counseling की प्रक्रिया कैसे होती है, क्या-क्या चीज़ें इसमें हो रही होती हैं, क्या चीज़ें आपको करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। और जो सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे आ जाती है कि यार आपको आपके रैंक पे बेस्ट कॉलेज कैसे मिलेगा, साथ में आपके बहुत सारे डाउट को भी मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। और अगर आप इस वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखते हो तो आपके बहुत सारे counseling से रिलेटेड डाउट क्लियर हो जाएंगे ऑटोमेटिक इस वीडियो को देखने के बाद। और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो यार सब्सक्राइब तो कर ही लेना यार, बाकी अपने दोस्तों के साथ भी शेयर वगैरह कर देना। एंड जाके आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, लिंक, लिंक्डइन पे भी फॉलो कर सकते हो, ट्विटर, ट्विटर नहीं टेलीग्राम पे भी जाकर आप फॉलो कर सकते हो, जहाँ पे ऑलरेडी हमारे 7000 से ज़्यादा स्टूडेंट, स्टूडेंट्स बस यूट्यूब टेलीग्राम चैनल पे हैं। तो देखो यार, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो यूटीयू की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है, वहाँ पे 8 मई को एक ऑफिशियल अपडेट आया है आप सभी के counseling के रिगार्डिंग। अब जैसा कि आप सभी को पता है कि आपकी जेईई मेन के रिजल्ट अनाउंस ऑलरेडी हो चुके हैं एंड I know कि आप में से काफ़ी स्टूडेंट परेशान हैं कि भैया मेरे 1 लाख रैंक आ रहे हैं, 2 लाख रैंक आ रहे हैं, 4 लाख आ रहे हैं, 5 लाख आ रहे हैं, 6 लाख आ रहे हैं, 8 लाख आ रहे हैं। तो भाई आपके जितने भी रैंक आए आप सभी को यहाँ पे कॉलेज मिल जाता है utu counselling के अंदर, चाहे आप उत्तराखंड से रहो या फिर बाहर से रहो। सभी बच्चे, सबसे पहली बात तो ये आ जाती है कि यार अगर आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है या फिर नहीं है, आप सभी लोग यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हैं। और जो दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपने जेईई मेन का एग्ज़ाम नहीं दिया है तो भी क्लास 12 के बेसिस पे आप सभी लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्या है पूरा इसका प्रोसीजर के बारे में। उससे पहले जो काफ़ी बच्चे परेशान हैं अपने counseling को लेकर, स्ट्रेस फ्री counseling अगर आप चाहते हो and under my 4 year experience अगर आप चाहते हो कि आपके रैंक पे आपको बेस्ट से बेस्ट कॉलेज मिले, देन डेफिनेटली अभी हमारा पर्सनल counseling ओपन हो चुका है, आप उसमें जाकर इनरोल कर सकते हैं। धीरे धीरे मैं बच्चों को ऑलरेडी कंसल्ट कर रहा हूँ जो बच्चे भी ज्वाइन कर रहे हैं। अभी ऑफर भी चल रहा है, केवल और केवल 899 रुपीज़ में आपको ये सारा चीज़ मिल रहा होगा, सारे फीचर्स। और साथ में जो सबसे बड़ी बात हो जाती है कि मेरा ऐसा नहीं कि आपको बस एक बार कॉल मिला, नहीं, आपको यहाँ से लेके आपके कॉलेज एडमिशन है उसके बाद भी अगर आपको कोई दिक्कत हो, नॉन एकेडमिक्स प्रॉब्लम्स आए कॉलेज में, वो भी कंसल्ट मुझसे कर सकते हो, तो उसके बाद भी मैं आपके लिए अवेलेबल रहता हूँ, राइट। ऐसा नहीं कि यार आपको बीच में छोड़ के चला जाता हूँ। और ये चीज़ें हमारा पिछले कई सालों से है, आपको हमारे चैनल पे पूरा भरोसा तो ऑलरेडी होगा यार, क्योंकि हमारे चैनल पे बहुत सारी वीडियोज ऑलरेडी हैं। पंतनगर की बात करूँ तो उसमें भी बहुत सारे स्टूडेंट हमारे बीएससी का जो एग्जाम होता है GBPUAT का, उसके थ्रू भी जाते रहते हैं, ठीक है। तो एकमात्र ऐसा चैनल है यार जो आप सभी लोगों के लिए पूरा डेडिकेट है और वर्क करता रहता है। तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, जो उत्तराखंड की ये UTU counselling होती है, इसमें अगर मैं देखूँ तो ये आपका जो counselling होता है ये आपका ऑनलाइन मोड में पूरा होने वाला है। नंबर दो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो आपका क्लास ट्वेल्व पास आउट हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, इस साल अपीयर किए हो तो भी अप्लाई कर सकते हो। और जो दूसरी इंपॉर्टेंट बात आ जाती है, अगर आप जेईई मेन का एग्जाम दिए हो तो, तो उससे अप्लाई करोगे तो आपको प्रायोरिटी जेईई मेन वालों को दी जाती है, बट क्लास ट्वेल्व के बेसिस पे भी आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन उनको प्रायोरिटी जेईई मेन के बाद दिया जाता है, राइट। अब दूसरी अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो इसका जो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन है वो ओपन कर दिया गया है। नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पे जाकर आपको प्रोविजनल अपना कंप्लीट कर लेना है रजिस्ट्रेशन को। अब वो रजिस्ट्रेशन सभी स्टूडेंट को करना मैंडेटरी है, ठीक है, जिनको भी counselling में पार्टिसिपेट करना है। बट ये counselling का जो रजिस्ट्रेशन होता है, चॉइस फिलिंग होता है, वो अलग प्रोसेस होता है, वो अलग से आपको करना होगा आने वाले टाइम में जब आपका अपडेट आएगा। अपडेट कहाँ पे मिलेगा तो नीचे एक मेरा व्हाट्सएप लिंक भी है, वहाँ पे भी आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। वो मेरा एक counselling जेई बच्चों के लिए है, स्पेशली जेईई मेन के स्टूडेंट्स के लिए, उसमें ऑल इंडिया के बहुत सारे बच्चे हैं, तो वो आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं बात करूँ कि आपको ये पहले प्रोविजनल अपना कंप्लीट कर लेना और आपका जो एप्लीकेशन नंबर है और आपका यहाँ पे यूजर आईडी और आपका पासवर्ड, इसको अपना अच्छे से सेफ रख लेना है, ठीक है। एंड उसके बाद जब आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा, तो अगर मैं पिछले साल बात करूँ तो आपका तीन राउंड हुए थे। उससे पहले अगर मैं बात करूँ 2022 में तो केवल दो ही राउंड यूटीयू में होता था, बट लास्ट ईयर से इन्होंने तीन राउंड बीटेक के लिए कर दिया हुआ है। तो सबसे पहले करना क्या होता है कि यार आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन counselling के लिए करना पड़ेगा। एंड उसके बाद जैसे आपका यहाँ पे पेमेंट वगैरह कंप्लीट कर लेते हैं, डॉक्यूमेंट्स प्रोसेस वगैरह, देन आपको क्या करना होता है कि आपको अपना चॉइस फिलिंग करना होता है। चॉइस फिलिंग में 90% से ज़्यादा स्टूडेंट मिस्टेक कर देते हैं और कहीं ना कहीं जो आप एक साल दो साल मेहनत करके अपना रैंक जो भी लाए, अगर आप चॉइस फिलिंग अच्छे से नहीं किए, कॉलेजेस को अच्छे से सेलेक्ट नहीं किए, अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप बहुत अच्छा रैंक लाएँ, आप जो कॉलेज डिजर्व करते होंगे हो सकता है वो आपको न मिले और ये फिर आपका पूरे साल का आपको रिग्रेट रह जाएगा, राइट। तो कहीं ना कहीं मुझे नहीं लगता कि आप सभी लोगों को अब इसमें ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत है। अगर मैं आपके साथ हूँ तो भी, तो मर्जी आपकी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग जाकर वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको वन टाइम केवल कॉल सपोर्ट चाहिए तो हमारा जो मिनी counselling सपोर्ट है, लिंक ट्री के जाएंगे आप लिंक से, वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पे भी आप जाकर वन टाइम अगर आपको केवल ज़रूरत है तो वो भी आप बुक कर सकते हैं अपना।
बाकी अगर आपको फुल counselling सपोर्ट चाहिए तो उस पर ऑलरेडी ऑफर चल रहा है, जल्द ही इसकी प्राइस हाइक हो जाएगा, तो अभी आप इसका लाभ उठा सकते हैं और अपना जो रैंक है उस पर बेस्ट से बेस्ट deserving college भी आपको इसके अंदर मिल जाएगा throughout your counselling journey और अंडर माई पर्सनल सपोर्ट, जहाँ पे आपको मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर भी मिल जाएगा। जैसे ही आप रजिस्टर करते हैं एक दिन के अंदर या फिर जैसे ही मैं देख लेता हूँ आपको मैं कांटेक्ट कर लेता हूँ, आपकी गिवन जो भी रजिस्टर्ड ऑफिशियल आपका व्हाट्सएप नंबर रहेगा उस पर, ठीक है। तो ये मैंने बता दिया। अब देखो counseling में जब आप अपना रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग कंप्लीट कर लेते हो तो उसी के बेसिस पे फिर आपका जो आगे का रिजल्ट है वो अनाउंस होगा, अलॉटमेंट आपको अनाउंस होगा। अब जैसे कि इसमें अगर मैं बात करूँ तो बहुत सारे आपको गवर्नमेंट कॉलेज और बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज मिल जाते हैं। बहुत सारे बच्चों को नॉलेज नहीं होता, कुछ भी ऐसे रैंडमली फिलअप कर देते हैं एंड बाद में वो फिर काफ़ी रिग्रेट करते हैं कि अब मैं क्या करूँ। तो देखो देर रहने से अच्छा है कि जो बहुत सारे स्टूडेंट मिस्टेक करते हैं उनकी मिस्टेक से आप सीखो और कहीं ना कहीं वो चीज़ें आप रिपीट ना करो। मैं तो यही रिकमेंड करूँगा, बाकी मर्जी आपकी है, लाइफ आपका है, करियर आपका है, आपको जो अपने हिसाब से अच्छा लगे वो आप चीज़ें कर सकते हो। बट मैं नहीं चाहता यार कि कोई बच्चा अगर अच्छा रैंक लाया है या फिर जो भी रैंक है उस पर उसको बेस्ट से बेस्ट deserving college अगर मिल सकता है तो वो चीज़ें वो उससे मिस ना हो, राइट, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब उसके बाद फिर आपको तीन ऑप्शन मिलेगा जैसे ही रिजल्ट आएगा। आप तो फ्रीज कर सकते हो, फ्लोट कर सकते हो या फिर विड्रॉल कर सकते हो अपने सीट को। अब देखो यहाँ पे जो आपका फीस होता है बेसिकली अगर मैं बात करूँ सीट एक्सेप्टेंस का, वो टेन थाउजेंड रुपीज़ आपको देना पड़ेगा जैसे रिजल्ट आ जाएगा। तो वहाँ पे आपको सीट को चाहो तो आप एक्सेप्ट करना है, तो अगर जो सीट मिल गई उससे सेटिस्फाई हो तो आप उसको फ्रीज कर सकते हो, मतलब फिर आपका एडमिशन वहीं पे हो जाएगा। बट अगर आपको लगता है कि मान लो आपको ट्वेंटी नंबर का कॉलेज मिलेगा, मिला है, हो सकता है नेक्स्ट राउंड में अगर आपने अच्छे से चॉइसेस फिलअप किया तो और बेटर कॉलेज और बेटर आपको प्रोग्राम लाइक कोर्स मिल जाए, तो कहीं ना कहीं आपको वहाँ पे फिर फ्लोट ऑप्शन को चूज़ करना चाहिए। मतलब जो सीट आपको मिला वो तो आपके पास रहेगा ही, बट अगर आप फ्लोट करते हो तो उससे बेटर कॉलेज भी आपको मिल सकता है। It will totally depend on your कैसे आप अपना प्रेफरेंस ऑर्डर को फिलअप किए हुए हो। कई बार देखते हैं बच्चे क्या करते हैं कि यार अपना रैंडमली कुछ भी फिलअप कर देते हैं, तो मान लो फर्स्ट राउंड में उनको सीट अच्छा मिला हुआ है, बट सेकेंड राउंड में उनको उससे और भी बुरा कॉलेज मिल जाता है, क्योंकि उन्होंने उतना प्रेफरेंस ऑर्डर को ध्यान ही नहीं दिया। कुछ भी ऐसे रैंडमली देखें, कोई साथ के दोस्तों से पूछ लिए जिनको उतना नॉलेज है भी नहीं, एंड ऐसे फिलअप कर दिए, फिर बाद में वो रिग्रेट करते रहते हैं। तो ये चीज़ें आप आई थिंक मेरे हिसाब से नहीं आपको चूज़ करना चाहिए। जो चीज़ें सही है, जिसको नॉलेज अगर नहीं है तो definitely you can consult with me. मैंने आपको बार बार बता दिया ये चीज़ें जिससे आप बाद में चल के रिग्रेट ना करें। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, ये मैंने आपको बता दिया फुल counselling प्रोसीजर। उसके बाद फिर आपको अपने कॉलेज से अगर आप फ्रीज कर देते हो तो उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर देखोगे, वहाँ पे नोटिस आता रहता है फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली इसके अंदर होती रहती हैं और ये आपका इस तरीके से पूरा counseling आपका समाप्त होता है। और इसमें लगभग आपके एक डेढ़ महीने आराम से लग जाते हैं। तो अगर यहाँ पे आप देखोगे तो कहीं ना कहीं आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई आप कहाँ से अपना बीटेक करना चाह रहे हो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट कॉलेज भी हैं, बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज भी इसी के अंदर हैं, जहाँ पे अगर आप देखोगे तो मतलब बहुत तरीके का उनका रिव्यू और बहुत तरीके का उनका जो फीडबैक वो देखने को मिल जाता है, प्लेसमेंट वगैरह। तो कहीं ना कहीं इस पर आप लोग को यहाँ पे मैंने आपको पूरा जो प्रोसेस है यूटीयू का वो बता दिया कि कैसे कैसे आपका प्रोसेस यहाँ पे समाप्त होता है, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई भी थोड़ा सा भी अगर counseling में दिक्कत हो तो मैं तो यही कहूँगा कि लापरवाही चुनने से अच्छा है कि counseling को चुने। मेरे पर्सनल counselling को आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि यार यूट्यूब पे आगे भी क्या सर आपकी counseling अगर मैं ज्वाइन नहीं करूँगा तो क्या यूट्यूब पे वीडियोस नहीं मिलेगा? ऐसा बिल्कुल नहीं है यार। आगे भी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियोस को लाइक करते रहिए। आगे भी आपके जो भी डाउट्स है कमेंट में बता दीजिए एंड आगे भी आपको चैनल पे वीडियोस मिलता रहेगा। तो मेक श्योर कि आप लोग अपना सपोर्ट दिखाते रहें एंड अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दें, क्योंकि यहाँ पे आपके रैंक चाहे कितने भी रहें यार, कॉलेज तो आपको मैं दिलवा ही दूंगा, ये तो गारंटी मेरी है और ऑन वीडियो बोल रहा हूँ तो इसको नोट डाउन भी आप कर सकते हैं। एंड दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये आ जाती है कि यार अगर मैं देखूँ पिछले सालों में तो जो आपका कट ऑफ वगैरह रहा है थोड़ा सा ये कमी हो रहा है, तो कहीं ना कहीं कई सारे फैक्टर के ऊपर भी मैटर कर जाती है चीज़ें। जैसे कई बच्चे मैंने देखा भी बोल रहे थे कि सर मेरा रैंक चार लाख है तो क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल पाएगा या फिर नहीं। ये देखो चीज़ें बहुत सारे फैक्टर के ऊपर डिसाइड करता है और कहीं ना कहीं अगर मैं देखूँ तो इसका कोई ऑफिशियल जो कट ऑफ है वो रिलीज़ नहीं करते हैं वो लोग, तो जो बच्चों का लाइक डाटा वगैरह होता है उसी से चीज़ें पता चल पाती है। और कहीं ना कहीं अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो टोटल आपके पाँच हज़ार दो सौ अंठानवे सीट अभी बीटेक प्रोग्राम के लिए यहाँ पे हैं, टोटल गवर्नमेंट प्राइवेट को मिला दूँ तो इतना आप सीट देख सकते हो कि इतने में आपको कहीं ना कहीं सीट तो आराम से मिल ही जाएगा। और बट ये है कि अगर आप counseling अच्छे से कराओगे तो जो आप कॉलेज डिजर्व करते होगे आपको बेटर से बेटर कॉलेज मिलेगा, counseling में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी एंड बहुत सारा चीज़ें आपको मिल रहा होता है। एंड तो ये मैंने आप सभी लोगों के साथ शेयर कर दिया, आप इस अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। बाकी जैसे ही इस साल का आपका ऑफिशियल अपडेट आएगा counseling का जो मेन वाला है रजिस्ट्रेशन, वो भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा अपडेट, तो जाकर आप लोग उसको ज्वाइन कर लीजिए, Instagram पे जाके फॉलो कर लीजिए। एंड uh, बस थैंक यू सो मच। बाकी कोई डाउट आए तो Instagram पे फॉलो करके पूछ सकते हो। बाकी तो मेरा personal counselling one time call support भी आपके लिए अवेलेबल है, तो वहाँ पे भी आप अपने सारे डाउट को आसानी के साथ आराम से क्लियर कर सकते हो, ठीक है। सो जय हिंद, थैंक यू सो मच।